हेलो दोस्तों, नमस्कार। चैनल पे आपका स्वागत है एक और लेटेस्ट अपडेट और वीडियो के साथ। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है ये सभी स्टूडेंट्स के लिए। दोस्तों इस वीडियो में आपसे बात करने वाले हैं IGNOU की एक न्यू नोटिफिकेशन के बारे में, जो कि IGNOU के स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन डिवीजन की तरफ से जारी किया गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है एक्सटेंशन ऑफ वैलिडिटी को लेके और एग्ज़ाम को जो है देने के चांसेस को बढ़ाया गया है इनके लिए। तो किस तरीके से बढ़ाया गया है, किन किन स्टूडेंट्स को इसमें चांस दिया जाएगा, हालांकि ये मैनेजमेंट प्रोग्राम के लिए है। आगे जो एग्ज़ाम होने वाले हैं तीन अगस्त से हो सकता है उनके लिए भी ऐसा कोई नोटिफिकेशन जारी किया गया, क्योंकि ये कोविड नाइन्टीन सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए नोटिफिकेशन जारी किया गया, तो उनके लिए भी ये चीज़ें लागू होती हैं। तो उसी के बारे में इस वीडियो में समझाने वाला हूँ। और अभी वेबसाइट नहीं चल रही, एग्जाम फॉर्म की कल लास्ट डेट है, ये सारी चीज़ों को मैं इसमें कवर करने वाला हूँ। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट और वीडियोस IGNOU रिलेटेड आपको हमारे चैनल पर मिलती रहती है। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हालांकि जैसे कि आपको पता है, करंट में अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ लगभग आठ बज रहे हैं, लेकिन अभी तक वेबसाइट चल नहीं रही है। सुबह से वेबसाइट नहीं चल रही है। हालांकि कल भी ये प्रॉब्लम आई थी, आज भी ये प्रॉब्लम आ रही है। लोग एग्ज़ाम फॉर्म भरना चाह रहे हैं लेकिन एग्ज़ाम फॉर्म वगैरह भर नहीं पा रहे हैं, क्योंकि प्रॉपर से वेबसाइट नहीं चल रही है, ना तो रजिस्ट्रेशन डिटेल कोई चीज़ है IGNOU की वेबसाइट से क्लियरली अभी चेक नहीं हो पा रही हैं। तो सिचुएशन इस तरीके से है कि स्टूडेंट हर तरह से प्रॉब्लम फेस कर रहा है और इसको IGNOU को ध्यान में रखते हुए, हालांकि डेट जो एग्ज़ाम फॉर्म की वो बढ़ाई जाएगी हंड्रेड वन परसेंट, चाहे वो लेट फीस के ही साथ क्यों ना बढ़ाई, क्योंकि लेट फीस के साथ ही बढ़ाएंगे ये, ठीक है। तो अभी क्या है, जो नया नोटिफिकेशन उस पर बात करते हैं, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये केवल मैनेजमेंट प्रोग्राम के लिए अभी ये नोटिफिकेशन IGNOU के स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन डिवीजन की तरफ से जारी किया गया कि जो मैनेजमेंट प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं, जैसे MBA, MBA banking and finance और जो पीजी स्पेशलाइजेशन डिप्लोमा होता है मैनेजमेंट में, उनके लिए। तो इसको मैं सीधे और सरल शब्दों में समझाने वाला हूँ आप लोगों को, क्योंकि जो कोविड नाइन्टीन का सिचुएशन है थर्ड वेव को ध्यान में रखते हुए अभी क्या है कि ये नोटिफिकेशन निकाला गया है कि जिनका ड्यूरेशन अभी जून 2020 में है, एग्ज़ाम जो है देने वाले हैं जून 2021 में जो एग्ज़ाम देंगे, ठीक है। अगर उनका लास्ट वैलिडिटी है जून 2021, अगर वो कोविड सिचुएशन की वजह से एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे तो उनको एक्सटेंशन दिया जा रहा है दिसंबर में एग्ज़ाम देने के लिए, ठीक है। तो दिसंबर 2021 में वो एग्ज़ाम दे पाएंगे। मैनेजमेंट के जो भी प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं, चाहे वो पीजी डिप्लोमा के हों या फिर बैंकिंग एंड फाइनेंस को या MBA कोई भी स्पेशलाइजेशन में हो उनका, ठीक है। तो उनको एक्सटेंशन दिया जाएगा। ये फर्स्ट लाइन में आप पढ़ सकते हैं कि term and examination June 2021 to term and examination December 21 to enable these students to complete their already registered the courses. अब इसमें ऑलरेडी रजिस्टर्ड कोर्स मतलब कि आपको फिर से कोई नया कोर्स रजिस्टर नहीं कर पाओगे। जो भी जून 2021 तक के लिए आपने जिस भी प्रोग्राम में रजिस्टर्ड किया है, आपकी वैलिडिटी ख़त्म हो रही है, उन सभी को आप उन सभी का एग्ज़ाम आप दिसंबर 2021 में दे पाओगे, लेकिन नया कोर्स रजिस्टर्ड नहीं कर पाओगे, दूसरे पॉइंट में लिखा गया है, ठीक है। तो चाहे वो जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड प्रोग्राम्स आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड सब्जेक्ट्स हैं उन्हीं को कर पाओगे और ये वन टाइम चांस दिया जाएगा, ठीक है। इसके बाद कोई चांस नहीं दिया जाएगा।
तो इस बात का आप ध्यान में रखिए। और जो भी MBA बैंकिंग फाइनेंस या फिर पीजी डिप्लोमा के स्टूडेंट हैं, इस एक, एक चांस तो मिल ही रहा है। अभी आपका जो जून में एग्ज़ाम होने वाला है, अगर इसमें आप कोविड सिचुएशन के के रहते नहीं दे पाते एग्ज़ाम तो आप दिसंबर में दे पाओगे। लेकिन अब बात आती है जो नया नोटिफिकेशन आया है कि फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम होने वाला है, पीजी डिप्लोमा सर्टिफिकेट और डिप्लोमा के सभी स्टूडेंट्स के लिए बैकलॉग जो भी हैं फाइनल ईयर के स्टूडेंट उनका एग्ज़ाम होने वाला है, तो उनके लिए भी तो कोविड सिचुएशन बन रहा है। अगर इसमें से बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका अभी जून 2021 में लास्ट चांस है, वो भी कोविड की वजह से एग्ज़ाम नहीं देने के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। तो ये सिचुएशन बनता है इनके साथ भी, चाहे वो फर्स्ट टाइम ही जो है सर्टिफिकेट के या फिर डिप्लोमा या पीजी डिप्लोमा का एग्ज़ाम दे रहा हो जून में, उनको उनको भी चांस देना चाहिए भी, क्योंकि उनकी उनकी भी फ़ीस एडजस्ट करनी चाहिए, फ़ीस भी एडजस्ट होगी, अगर चांस मिलेगा तो फ़ीस भी एडजस्ट होगी, क्योंकि वो जून में फ़ीस भरेगा, वो, वो एग्ज़ाम नहीं देगा तो फिर उसकी फ़ीस एडजस्ट की जाएगी दिसंबर के लिए। ऐसा सिचुएशन पहले भी हो चुका है। तो इनको भी अगर सबको नहीं दे पाते चांस, जिनका जून 2021 में चाहे मास्टर हो चाहे बैचलर हो, मैं ये कहना चाहूँगा कि जिनका भी जून 2021 में लास्ट टर्म है, लास्ट अटेम्प्ट है, जो कि उनका इसके बाद कोई चांस नहीं मिलेगा, क्योंकि जो है IGNOU ने री एडमिशन विड्रॉल कर दिया है, तो उनको भी चांस देना चाहिए IGNOU को एक दिसंबर 2021 का, ताकि वो अपने डिग्री डिप्लोमा जो भी हैं, मास्टर डिग्री बैचलर डिग्री के स्टूडेंट ही काफ़ी ज़्यादा जो है उनकी लास्ट डेट है, तो उनको भी एक चांस देना चाहिए IGNOU को, ताकि वो दिसंबर 2021 में अपना एग्ज़ाम कंप्लीट कर सके। अगर कोविड सिचुएशन मैनेजमेंट प्रोग्राम के लिए बन सकता है तो कोविड सिचुएशन जो है फाइनल ईयर के जो लास्ट अटेम्प्ट है उनका, उनके लिए भी कोविड सिचुएशन बन सकता है। थर्ड वेव का जो है काफ़ी सारे स्टूडेंट जो आ, आ, देख रहे हैं कि न्यूज़ में लगातार वो आ रही है, न्यूज़ की थर्ड वेव आ रही है जल्द से जल्द, उसमें आ, कोई बोला इक्कीस से कोई कभी से, तो ये सारी चीज़ें लोग देख रहे हैं लगातार, तो उनको भी डर है बाहर जाने के लिए, तो उनको भी चांस मिलना चाहिए, जो है IGNOU को ये चांस देना चाहिए। जो फाइनल सबको ना दे तो फाइनल जो उनका अटेम्प्ट है उनको कम से कम एक चांस देना ज़रूर चाहिए। और कुछ नोटिफिकेशन है जो कि अभी वेबसाइट पे अपलोड किए गए हैं, IGNOU की वेबसाइट नेशनल वर्कशॉप हो रहा है, खासकर ये स्टूडेंट्स के लिए नहीं होता है, जो वर्कशॉप अटेंड करना चाहता है कर सकता है, जो और किसी भी ऑर्गेनाइजेशन या इंस्टीट्यूशन में है, ये उनके आगे प्रमोशन या फिर कुछ और चीज़ों के लिए हेल्पफुल रहता है। तो ये नोटिफिकेशन दो आई हैं, एक ये नोटिफिकेशन है, ठीक है, जो और दूसरा नोटिफिकेशन ये है, आप देख लीजिए ये वाला नोटिफिकेशन, दोनों का इसमें तो फ़ीस लग रही है, दूसरे वाले में फ़ीस नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, एफडीपी हो रही है। तो इसको आप अटेंड करना चाहते हैं तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस दिया हुआ है, इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है सभी स्टूडेंट्स के लिए, खासकर जो है अभी फाइनल ईयर के स्टूडेंट के जो एग्ज़ाम होने वाले हैं। तो ये सारी सिचुएशंस है, अभी चीज़ें अभी और हो सकता है चेंज हों, और कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं, आपको ज़रूर बताएंगे। तो मिलते हैं कोई नई वीडियो में नए अपडेट के साथ। तब तक।